नमस्कार, आप देख रहे हैं आज का मुद्दा। मैं हूँ प्रवीण तिवारी। कुछ समय पहले उत्तर प्रदेश की सियासत को गरमाने वाला राम मंदिर का मुद्दा अभी ठंडा भी नहीं पड़ा था कि अब दिल्ली विश्वविद्यालय में इस पर एक नई बहस शुरू हो गई। दरअसल दिल्ली विश्वविद्यालय ने वीएचपी के पूर्व अध्यक्ष अशोक सिंघल के बनाए एक संगठन को राम मंदिर पर सेमिनार करने की इजाजत दे दी है, जिससे गुस्साए विश्वविद्यालय के छात्रों और शिक्षकों के करीब 11 संगठन इसके पुरजोर विरोध पर उतर आए हैं। इसी पर होगी आज बड़ी बहस, लेकिन पहले देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
दिल्ली विश्वविद्यालय में नए कुलपति के संभावित नामों को लेकर विवादों के बाद एक और नया विवाद खड़ा हो गया है। दरअसल वीएचपी के पूर्व अध्यक्ष दिवंगत अशोक सिंघल के बनाए अरुंधति वशिष्ठ अनुसंधान पीठ संगठन ने दिल्ली विश्वविद्यालय प्रशासन से एक सेमिनार की इजाजत मांगी थी, जिसके लिए यूनिवर्सिटी ने बाकायदा मंजूरी दे भी दी। श्री राम जन्मभूमि मंदिर उभरता परिदृश्य नाम के विषय पर दो दिनों के सेमिनार का आयोजन 9 जनवरी से विश्वविद्यालय के आर्ट्स डिपार्टमेंट में आयोजित किया जाएगा। मिली जानकारी के मुताबिक एवीएपी के अध्यक्ष और बीजेपी नेता सुब्रमण्यम स्वामी इस सेमिनार को संबोधित करेंगे। इस कार्यक्रम में दो केंद्रीय मंत्रियों के अलावा इतिहासकारों और पुरातत्वविदों और कानून के जानकारों के शामिल होने की भी खबर है।
लोगों को हमने इनवाइट किया है, उसमें निन्यानवे प्रतिशत निन्यानवे प्रतिशत लोग जो हैं वो एकेडमिक करियर के लोग हैं। कोई प्रोफेसर है, कोई रिसर्च स्कॉलर है। यूनिवर्सिटी का जो फैसिलिटी है delhi university में वो भी हमारे लिए लाभदायक यानी अनुकूल है, तो इसीलिए हमने चुना है और कोई कारण नहीं है।
वहीं छात्रों और शिक्षकों का एक बड़ा हिस्सा सेमिनार के विरोध में उतर आया है। विरोधियों का आरोप है कि विश्वविद्यालय के माहौल को दूषित और सांप्रदायिक करने का प्रयास किया जा रहा है। सेमिनार विरोधियों ने सवाल उठाते हुए कहा है कि इस तरह के कार्यक्रमों का शैक्षणिक क्षेत्र से क्या लेना देना और डीयू प्रशासन की ओर से इसके आयोजन की इजाजत देना बस इस बात का संकेत है कि शिक्षा के क्षेत्र में सरकार अपने भगवा एजेंडे पर जोर दे रही है।
पब्लिक फंडेड यूनिवर्सिटीज़ के जो स्पेसेस को करप्ट किया जा रहा है और एक पोलराइजेशन का तैयारी है। आ, ये आ, सिर्फ delhi university में नहीं हुआ, इससे पहले इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में अवनी अब आदित्यनाथ जाना चाह रहे थे, उसके बाद रामदेव जाना चाह रहे थे जेएनयू, और अब delhi university को देखा जा रहा है।
वहीं एवीएपी के मुताबिक अयोध्या मुद्दे पर आए इलाहाबाद उच्च न्यायालय के फैसले के बारे में बहुत सारे छात्र अभी नहीं जानते और सेमिनार में हाईकोर्ट के फैसले के बारे में ही उन्हें बताया जाएगा। सेमिनार उकसाने के लिए नहीं बल्कि छात्रों को तथ्यों से अवगत कराने के लिए किया जा रहा है।
वहीं विश्वविद्यालय ने स्पष्ट किया है कि उसका सेमिनार के विषय से कोई सरोकार नहीं है। एवीएपी के मुताबिक सेमिनार का फैसला अचानक नहीं, बल्कि अपनी मृत्यु से पहले अशोक सिंघल और सुब्रमण्यम स्वामी ने 30 सितंबर को सेमिनार करने की घोषणा की थी। इस सेमिनार के लिए कई लोगों ने अपने शोध पत्र भी जमा किए हैं, जहां संगठन सेमिनार कराने को प्रतिबद्ध है और डीयू ने इजाजत भी दे दी है, तो वहीं कुछ छात्र संगठन किसी भी कीमत पर सेमिनार नहीं होने देने पर अड़े हुए हैं, जिससे आने वाले कुछ दिनों में सियासत गरमाने के जबरदस्त आसार उभरने लगे हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, ibn7।
और दिल्ली यूनिवर्सिटी में हो रहे सेमिनार पर जिस तरह से राजनीति हो रही है उससे कई सवाल खड़े हुए हैं। आज का मुद्दा में सबसे पहले ये सवाल आपके सामने, राम का नाम जुड़ते ही उस पर राजनीति क्यों शुरू हो जाती है? दूसरा अहम सवाल, क्या राम मंदिर पर होने वाला कार्यक्रम सांप्रदायिक होता है? तीसरा सवाल, क्या इस सेमिनार के विरोध के पीछे राजनीतिक वजह है? इसके अलावा एक सवाल यह भी उठता है कि हाईकोर्ट के आदेश के पांच साल बाद उसके आदेश को छात्रों को बताए जाने के पीछे का मकसद क्या है, अभी क्यों अवेयर किया जा रहा है इसके बाद? और पांचवा और अहम सवाल यह कि क्या राम मंदिर पर होने वाला कार्यक्रम यूनिवर्सिटी की राजनीति में भी फंस गया है? चर्चा में भाग लेने के लिए हमारे साथ तमाम मेहमान मौजूद हैं, उनका इंट्रोडक्शन आपसे करवा देता हूं। विश्व हिंदू परिषद के प्रवक्ता विजय शंकर तिवारी जी हमारे साथ मौजूद हैं, बीजेपी नेता प्रभात झा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, कांग्रेस प्रवक्ता रागिनी नायक हमारे साथ मौजूद हैं, दिल्ली विश्वविद्यालय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल की सदस्य आभा देव हबीब हमारे साथ मौजूद हैं। आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत स्वागत है। और दिल्ली यूनिवर्सिटी में गरमाते इस मुद्दे पर बात करने के लिए सबसे शुरुआत में हम बातचीत करते हैं बीजेपी नेता और एवीएपी के अध्यक्ष सुब्रमण्यम स्वामी साहब से। कुछ देर पहले हमने बातचीत की है। इस कार्यक्रम के लिए डीयू को ही क्यों चुना गया है, क्या इसके पीछे कोई खास मकसद है? सुब्रमण्यम स्वामी साहब, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है। और क्यों आपने चुना डी, डीयू को, ये एक बड़ा अहम सवाल अब खड़ा हो रहा है और सभी लोग पूछ रहे हैं क्या वजह ऐसी आ गई कि सुब्रमण्यम स्वामी को डीयू जाना पड़ा इस मुद्दे को लेकर?
जी, जो हमने देखा, जो लोगों को हमने इनवाइट किया है, उसमें निन्यानवे प्रतिशत निन्यानवे प्रतिशत लोग जो हैं वो एकेडमिक करियर के लोग हैं। कोई प्रोफेसर है, कोई रिसर्च स्कॉलर है, कोई टीचर है। तो ऐसे लोगों को जब इकट्ठा करते हैं तो यूनिवर्सिटी का जो माहौल है वो अच्छा होता है। और एक यूनिवर्सिटी का जो फैसिलिटी है दिल्ली यूनिवर्सिटी में, वो भी हमारे लिए लाभदायक यानी अनुकूल है, तो इसीलिए हमने चुना है और कोई कारण नहीं है।
हम्म, हम्म, लेकिन अभी आप पर आरोप जो लग रहा है वो तो बड़ा गंभीर है कि इस कार्यक्रम के जरिए आप सांप्रदायिकता को बढ़ाने की साजिश कर रहे हैं।
तो वो अलग से सेमिनार करें सेक्युलरिज्म फैलाने के लिए, हम कहाँ उनको रोक रहे हैं। उनका तो आज तक यही चलता था। जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी तो उनका यूनिवर्सिटी में बाबा रामदेव को आने तक नहीं देते हैं। तो ये दिल्ली यूनिवर्सिटी में जब हाँ ये किराए में देते हैं और पुलिस की पूरा व्यवस्था होगी, तो इसमें उनको क्या डर है?
हाँ, ठीक है।
विचारों के संघर्ष में आने के लिए वो डरते हैं तो मैं क्या करूं?
हाँ।
उनका कमज़ोर सिद्धांत है। इस देश में लोग अस्सी परसेंट हिंदू हैं, तो वो एक राम के लिए कोई आ, आ, सेमिनार करने चाहते हैं तो ये कैसे रोक सकते हैं?
ठीक है, चलिए, अगर आप सांप्रदायिकता बढ़ाने के लिए कर रहे हैं तो वो इसके खिलाफ कोई सेमिनार करें, ऐसा आपका कहना है। कुछ और बातचीत हम आपसे करेंगे, लेकिन मैं शुरुआत करना चाहूंगा आभा जी आपसे। आपने अभी सुब्रमण्यम स्वामी साहब को सुना है, वो जो कह रहे हैं बहुत साफ है कि इसमें दिक्कत क्या है, परेशानी क्या है, अगर राम पर कोई हम सेमिनार कर रहे हैं तो दिक्कत क्या है?
देखिए, उन्होंने कहा कि फैसिलिटी अनुकूल है, मुझे लगता है वो समझ रहे हैं कि परिस्थिति कूल है। सेंट्रल गवर्नमेंट में जो बीजेपी लेड सरकार है और उसके चलते ये सारा तमाम हो रहा है। आ, मैं इस सेमिनार को जो अयोध्या से तमाम रिपोर्ट आ रही है कि वहाँ पे ब्रिक्स पहुँच रही हैं, ट्रक्स पहुँच रहे हैं, उससे अलग करके नहीं देखती हूँ। और क्यों लगातार, जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में कोशिश हो रही है एक घुसपैठ की, आ, वो आ, वो भी स्वतंत्र है ऐसे सेमिनार को करने के लिए, पर वो भी रामलीला मैदान में जा सकते हैं। वो क्यों delhi university या सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ को छोड़े?
नहीं, आपको क्या लग रहा है क्यों? आपको क्या लग रहा है क्यों?
बिल्कुल यूथ को पोलराइज करने का एक पूरा का पूरा मसला है। हम समझते हैं कि बहुत सारे स्टेट्स में इस इस बार भी इलेक्शन हैं और 2017 में यूपी में इलेक्शन है। ये बात सामने खुलकर आई है कि जहां-जहां पिछले दो साल में इलेक्शन हुए हैं वहां-वहां राइट्स जो है एक सांप्रदायिक दंगों को।
डीयू में politics होती है, आप भी एक पॉलिटिकल विंग के साथ में जुड़ी हुई हैं, तो ऐसे में आपको लगता है कि कोई और पॉलिटिकल दल यहां पर आता है या इस तरह का कोई आयोजन करता है तो उसमें क्या दिक्कत है? इसमें जो बड़ा एलिमेंट है वो सांप्रदायिकता वाली बात, जिसका जवाब अभी सुब्रमण्यम स्वामी कह रहे थे कि इसमें सांप्रदायिक कैसे हो जाता है मामला। लेकिन मैं आपका सवाल सीधे प्रभात झा साहब के सामने रखना चाहूंगा, वरिष्ठ नेता हैं बीजेपी के। प्रभात जी, ये तो बात बहुत साफ है कि अचानक पांच साल बाद delhi university का रुख करना कुछ सवाल खड़े करता है कि क्या अब राजनीति delhi university तक पहुंच गई, और वो भी राम मंदिर की राजनीति। राजनीति तो है ही खैर delhi university में।
देखिए प्रवीण जी, क्या सेमिनार करना देश की ज्वलंत समस्याओं पर या राष्ट्र से जुड़ी समस्याओं पर अगर हम कोई बात करते हैं, सेमिनार करते हैं तो गलत क्या है? इससे कोई डिसीजन होने वाला है? न्यायालय में मामला चल रहा, हम सब जानते हैं कि जब न्यायालय में फैसला होगा तब जाके कोई ईंट पत्थर वहां लगने वाला है। लेकिन यदि हाईकोर्ट के डिसीजन से क्या डिसीजन है, अगर उस पर हम पक्ष विपक्ष दोनों की बातें सुनेंगे तो ऐसे सेमिनार आयोजित करना क्या कहां किया जाएगा? क्या डिबेट का प्लेटफॉर्म यूनिवर्सिटी नहीं होता है? क्या यूनिवर्सिटी में सब्जेक्ट्स पर सेमिनार नहीं हुए?
वैसे अगर कांग्रेस के मित्रों से पूछेंगे, उनके समर्थकों से पूछेंगे, तो वो कहते हैं कि ये बहुत बड़ी समस्या है, सांप्रदायिक मामला है। तो लेट्स गो, यूथ को पता लगने दीजिए कि ये सांप्रदायिक मामला है या देश का मामला है।
चलिए, ये ये
हम मानते हैं डिबेट होना चाहिए
जी, आपने एक बड़ा इंपॉर्टेंट बात कही है और ये मामला अदालत में है, तो सुब्रमण्यम स्वामी साहब भी, उनसे भी जरा इस पर उनकी राय भी जान लेते, वो क्या कह रहे हैं कि स्वामी साहब ये मामला अदालत में है और आपको ये लगता है कि राम मंदिर का जो मुद्दा है उस पर कोई रास्ता निकल पाएगा?
और डिबेट से
क्योंकि बड़ा सवाल यही है कि क्या हो रहा है, इस पर सिर्फ राजनीति हो रही है या कोई रास्ता भी निकालने की कोशिश की जा रही है?
जी, मेन जो काम था इसमें वो नाइनटीन नाइन्टी फोर से टू थाउजेंड फोर्टीन तक, यानी लगभग 20 साल के लिए इलाहाबाद हाई कोर्ट में इसकी बहस हुई थी। अब अब बाकी रहा है कि वही लॉ पॉइंट है कि सुप्रीम कोर्ट में अपील तो फिर शुरुआत नहीं होती है, उसमें सिर्फ लॉ पॉइंट्स देखते हैं, वो लॉ पॉइंट सीमित है और अभी तक इसमें कोई सुनवाई नहीं हुई है कोर्ट में।
हम्म हम्म
अब इसको हम सरकार की मदद से इसको लिस्ट करवाएंगे और इसकी सुनवाई मेरे ख्याल में दो महीने से ज़्यादा नहीं होगी।
हम्म ठीक है, मैं आपसे ये जरूर जानना चाहूंगा, आज एक बड़ा ये यक्ष प्रश्न हम सबके सामने है और विश्व हिंदू परिषद के प्रवक्ता विजय शंकर तिवारी भी जब हमारे साथ मौजूद है तो ये जरूर जानेंगे कि बनेगा या नहीं बनेगा मंदिर। लेकिन उससे पहले रागिनी, आप तो delhi university की राजनीति को बहुत करीब से देखा, आप छात्र राजनीति से निकली हैं, delhi university में तो राजनीति होती है, फिर ऐसे में अगर कोई राजनीतिक कार्यक्रम हो भी रहा है तो उससे दिक्कत क्या है?
जी। देखिए, जवाब शुरू करती हूं मैं आपके बड़े प्रश्न से कि राम के ना, नाम पर राजनीति आखिर क्यों, और इसका इस सवाल का सबसे बेहतरीन जवाब तो भाजपा, rss और संबंधित संगठन दे सकते हैं, क्योंकि जैसे ही चुनावी बिगुल बजना शुरू होता है यहाँ पर राम मंदिर के मसले को तूल दिया जाता है और ये जानते हुए कि ये सबजुडिस मैटर है, इस पे भाजपा rss के कहने से कुछ भी नहीं होगा। मैं समझती हूं कि राम मंदिर और मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम इन लोगों के लिए ना भावनात्मक मुद्दा है ना धार्मिक मुद्दा है, ये केवल राजनीतिक स्वार्थ साधने का मूल मंत्र है।
हम्म
अब delhi university पर आते हैं। आप देखिए कि बड़ा सवाल एक यहां पर भी है कि हमारे देश के शैक्षणिक संस्थान और खासतौर से प्रीमियम इंस्टीट्यूशंस ऑफ एक्सीलेंस क्या साइंटिफिक टेम्पर पे एकेडमिक डेलिबरेशन और डिबेट करेंगे या फिर ऐसे विवादास्पद मुद्दों पर जो कि अभी भी सबजुडिस हैं, जिन पर कोई निर्णय नहीं आया है, उसके ऊपर ध्रुवीकरण, सांप्रदायिक ध्रुवीकरण करने के लिए और धार्मिक उन्माद को फैलाने का केंद्र बनाने की कोशिश की जाएगी।
हम्म ठीक बात, ठीक है
आपने अपनी रिपोर्ट में एक बात दिखाई कि यहां पर एकेडमिशियंस को बुलाया जाएगा।
जी,
अब एकेडमिशियंस भारतीय जनता पार्टी और rss के लिए कौन है?
हम्म
बलदेव शर्मा, जो कि पंचजन्य rss का मुखपत्र चलाते थे, वो इनके लिए एकेडमिशियन है, उन्हें नेशनल बुक ट्रस्ट का हेड बना दिया जाता है।
वो नहीं हो सकते क्या? रागनी जी वो नहीं हो सकते एकेडमिशियन वो नहीं हो सकते क्या?
rss द्वारा चलाई जा रही, एक मिनट एक मिनट, बीच में मत बोलिए, बीच में कौन बोल रहा है,
आ, ना, नहीं नहीं वो नहीं हो सकते क्या? मैं पूछ रहा हूँ वो नहीं हो सकते क्या? वो नहीं हो
आप उन्हें
सुन लीजिए, धैर्य
सकते क्या?
बोलने तो दीजिए।
से बात सुन लीजिए।
देखिए वैसे ही।
सुधाकर, वाई सुधाकर राव, जो कि rss द्वारा चलाई गई, rss द्वारा चलाई गई अखिल भारतीय इतिहास संकलन जो है उसके हेड थे, उनको Indian council of
नहीं नहीं, this debate is open. आप देखिए रागिनी, रागिनी एक एक वैलिड पॉइंट है, मैंने इसलिए भी नहीं रोका विजय शंकर जी को। एक मैंने विजय शंकर जी, विजय शंकर तिवारी जी आपके आपकी बात पर
मैं मैं केवल एक
historical
कुछ कहना चाह रहे
बात
research बना का
थे।
पूछना चाह रहा हूं रागनी जी कि बलदेव
हेड बना दिया जाता है।
देखिए एक एक करके, अगर कोई बीच में सवाल आता है, this debate is open, आप अपनी
शर्मा एकेडमिशियन क्यों नहीं हो सकते? मुझे आप इस प्रश्न का उत्तर दे
इनके
बात रखें।
दीजिए, क्यों नहीं हो सकते वो?
एकेडमिशियंस वो लोग हैं जो कि rss की विचारधारा से संबंध रखते
उनका प्रश्न यह है कि पांचजन्य का संपादक क्यों नहीं आ सकते वहां पर?
क्यों क्यों नहीं हो सकते वो?
हैं।
क्यों नहीं हो सकते ये बताइए आप, हो क्यों नहीं सकते एकेडमिशियन वो?
इनके मैं मैं आपको बताती हूं,
क्योंकि तब आप एक ओपन माइंड से डिबेट नहीं जा रहे हैं।
नहीं नहीं, आप करते हैं वो, आप करते हैं, आप
अरे जवाब देती हूं, आप धैर्य रखिए, सहिष्णुता
नहीं, आप
आप ओपन ओपन माइंड से करते हैं।
दिखाइए, सहिष्णुता
आप
अगर देखिए,
दिखाइए, सुन लीजिए, धैर्य रखिए, धैर्य रखिए, प्रश्न पूछा है तो
जब नहीं नहीं, आप जब विश्वविद्यालयों में मांस परोसने का एक पूरा कार्यक्रम रखते हैं तब वहां का माहौल खराब नहीं होता है।
क्योंकि आप
जवाब के लिए धैर्य
नहीं नहीं,
उससे उसके जरिए बहुत
रखिए।
वहां वहां का माहौल खराब नहीं
आप
सवाल उठाते हैं।
होता है। और जब वहां एक डिबेट रखी जाती है, वहां पर चर्चा होने के लिए, तब वहां का माहौल खराब होता है।
केवल आप नहीं नहीं नहीं, देखिए यदि आपको केवल निरर्थक बहस करनी है तो मैं भी लगातार बोलती रह सकती हूँ, लेकिन जब मेरी बारी है मुझे पूरा बोलने दीजिए।
ठीक है, आपने एक प्रश्न रखा, आपने एक प्रश्न रखा, पांचजन्य के संपादक क्यों नहीं बुलाए जा सकते? रागिनी जवाब दे रही
जी पूछिए इनसे, आप
प्रवीण जी मुझे जवाब
है,
इनसे पूछिए।
देने दीजिए, मुझे पूरा, हाँ देखिए, जहां पर बात एकेडमिक एक्सीलेंस की हो वहां पर मीडियोकर लोगों को चुना जाए केवल इस वजह से क्योंकि वो rss की विचारधारा से
रागिनी जवाब दे रही है। नहीं, मीडियोकर
नहीं क्या कांग्रेस में
संबंध रखते हैं, तो
ये
केवल हैं, केवल कांग्रेस में एक्सीलेंट लोग बैठे हैं और कहीं
उस पर क्या आरोप नहीं उठेगा,
नहीं
नहीं है, और कहीं नहीं है।
नहीं लगेगा। आप देखिए, आप देखिए, आप देखिए जो इतने सारे, नहीं नहीं, देश के प्रबुद्ध लोग, प्रबुद्ध लोग जो बड़े बड़े
नहीं, ये ये तो सरासर ये तो सरासर आप दूसरों पर आरोप थोप रही हैं कि केवल कांग्रेस में बुद्धिमान लोग बैठे हुए हैं और उसके अलावा कहीं भी नहीं है,
नहीं, तो क्या रागिनी फिर प्रश्न ये उठता है कि प्रबुद्ध लोग कांग्रेस और लेफ्ट में ही मिलेंगे?
एकेडमिशियंस हैं, प्रोफेसर शिवगांवकर, प्रोफेसर का, काकोडकर, प्रवीण सिंक्लेयर,
बस बाकी कहीं नहीं है, बाकी कहीं नहीं है। वही इतिहास लिख सकते हैं, वही
आ, मेरे ख्याल
मैं नहीं नहीं ऐसा नहीं है, आप सुन
औरंगजेब को, बाबर को, इनको इतिहास पुरुष बना सकते हैं।
नहीं,
लीजिए। अरे ये बीच में आप
राम पर जब इस प्रकार की कोई गाथा कही जाती है
आप इसका
बोलेंगे तो फिर मैं भी नहीं
उस पर आरोप
एक मिनट
पोस्टर देखिए।
लगा
बोलने दूंगी
रागिनी,
सकते हैं।
आपको।
रागिनी आभा
ये करते हैं लोग।
आप कुछ भी, आप तर्कसंगत बात करिए,
आभा आभा कुछ कह रही है, आप, आपका ही पक्ष रख रही है।
देखिए
हाँ ठीक,
निरर्थक बात मत करिए।
ऐसा है कि मैंने
एक मिनट रागिनी,
आप ये बताइए कि प्रोफेसर, नहीं नहीं मुझे पूरा करने दीजिए।
आ, मैं
एक,
प्रवीण, प्र, प्रवीण मैं सिर्फ 10 सेकंड लूंगी, 10 सेकंड दीजिए बस, केवल 10 सेकंड।
हाँ बोल बोलिए दस सेकंड में अपनी बात। जी
देखिए, जो इस देश के रिनाउंड एकेडमिशियंस हैं, बड़ी बड़ी पोस्ट पर जो थे, प्रोफेसर शिवगांवकर थे आईआईटी के, प्रोफेसर काकोडकर थे, प्रवीण सिंक्लेयर एनसीईआरटी की, उनको इस सरकार ने आते ही मिड टर्म हटा दिया क्योंकि वो उनके rss के एजेंडा को आगे नहीं बढ़ा रहे थे। और कैसे लोगों का एफटीआईआई में गजेंद्र सिंह को लेकर क्या हो रहा है, ये क्या देश से छुपा हुआ है?
हम्म ठीक है,
आप, आप एकेडमिक स्पेस को परवर्ट कर रहे हैं।
हम्म ठीक है, अभी ये ये ठीक है, ठीक है, ठीक है,
आप चाहते हैं कि केवल भगवा एजेंडा यहां पर चले और तर्कसंगत बात होना बंद हो जाए, और कांग्रेस पार्टी
ठीक है।
आ, मुझे लगता है कि
ऐसा नहीं होने देगी।
एक मिनट, अब आभा की भी बात सुन लेते फिर मैं प्रभात जी के पास जा।
हाँ, आ, मुझे लगता है कि आप इसके पोस्टर्स को थोड़ा फ्लैश कर दीजिए। मैंने आपको सबमिट किए हैं पोस्टर्स, जिससे साफ हो जाता है कि ये कोई एकेडमिक एक्सरसाइज नहीं है, ये एक प्रोपेगेंडा का हिस्सा है।
हम्म थोड़ा सा बताएं, दर्शकों को बता दें कि इस पोस्टर में आपने ऐसा क्या दिखा।
और उसमें कहीं पे
हम कोशिश करते हैं दिखाने की, लेकिन उससे पहले आप बताएं क्या ऐसा आपको लगा उसमें।
आ, वो बिल्कुल सीधा सीधा कहता है कि वो राम जन्मभूमि के बारे में बात करेंगे।
ठीक है,
उसमें अशोक सिंघल की पूरी तस्वीर छापी जाती है। एक पोस्टर ऐसा है जिसमें अशोक सिंघल की फोटो है और दूसरे में राम जन्मभूमि और उसका क्या आने वाले समय में चीजें डेवलपमेंट होगा इसको लेकर वो बातचीत करना चाहते हैं।
ठीक है,
वो पूरा का पूरा पोलराइजेशन का मामला है, उसमें कोई डिबेट नहीं होने वाला है।
एक मिनट में एक प्रभात जी, एक प्रभात जी एक छोटा सा जवाब आपसे इस पर जरूर चाहूंगा। आपने क्योंकि कोर्ट में मामले के होने की बात कही थी, हमने सुब्रमण्यम स्वामी से भी इस पर सवाल किया, लेकिन जब मामला सब जुडिस है तो एक ऐसे समय पर अचानक से सरकार आने के बाद शिला पूजन की खबरें आती हैं, उसके बाद दिल्ली यूनिवर्सिटी में बाकायदा एक सेमिनार हो रहा है, तो कैसे ना माना जाए कि एक पूरे प्लानिंग के तहत इस मुद्दे को गरमाने की कोशिश की जा रही है।
बिल्कुल,
प्रवीण जी,
एक मिनट, एक, एक, एक प्रभात जी का कमेंट
देखिए, मैं पहली बात मैं रागिनी जी को निवेदन करूंगा कि वो ये बात समझें, जनादेश का अपमान नहीं करें। अब वो बार-बार कह रही थी कि ये इनको निकाल दिया, अरे भाई सरकार बनी है, सरकार जनादेश से बनती है, आपको नहीं मिला जनादेश, आप ना अवसाद के लिए मत करिए, बदले के लिए मत करिए।
बिहार ने भी आपको समझाया है, बिहार में भी एक इलेक्शन हुआ है जिसमें आपको सबक
जनतंत्र में, जनतंत्र में आपको जाना
निकाल दिया?
सीखना चाहिए।
चाहिए। अब आपने मुझसे पूछा सबजुडिस मामला है, नहीं, मेरा इतना ही कहना है कि सबजुडिस मामला है, लेकिन क्या डिबेट रोकेंगे हम?
नहीं नहीं, मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा।
जो जुडिशरी ने कहा है उसी पे तो डिबेट कर रहे हैं, क्या इसी डिबेट रोकना चाहिए?
ठीक है, ठीक है, ये बढ़िया, ये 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 एक एक बढ़िया बात आपने बोली।
मेरा कहना है कि विवाद और वाद हमेशा होना चाहिए।
विजय शंकर जी क्या समझाना चाहते हैं इस तरह के कार्यक्रमों से, आप क्या समझा रहे हैं?
मैं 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 बता रहा हूँ, देखो क्या क्या मैं कहता हूँ, रागिनी जी बैठी हैं, आभा जी बैठी है, इनको यह पता है कि रेवेन्यू रिकॉर्ड में राम के विषय में क्या कहा गया है।
मैं मैं इस पर बोलना चाहूँगी।
इनको पता है क्या कि जब पुरातत्व की खुदाई हुई थी तो कितने साक्ष्य मिले थे, उन साक्ष्यों में क्या लिखा हुआ है, इनको पता है क्या?
मैं समझती हूँ कि भारत को, हमारी कंट्री को आगे देखना होगा।
इनको पता है क्या कि 1528 में जब बाबर वहां पर आया था कितने दिनों का था? इनको पता है क्या?
तमाम इश्यूज हैं, हमें नहीं मालूम है और मुझे नहीं पता करना है।
इनको पता है कि, कि वहां पर, वहां इनको पता है क्या जब वहां पर उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ बानवे में जब वहां पर कार्यक्रम हुआ तो कितने मस्जिदें थी और केवल बाबरी मस्जिद पर ही क्यों ये सारा हुआ?
हाँ, यहाँ पे भूखमरी से लोग मर रहे हैं, दो लाख फार्मर सुसाइड कर लेते, क्या आपको ये पता है?
इनको अगर नहीं पता है तो छात्रों को भी कैसे पता होगा?
The country has to look forward, the country has to look forward,
ये तो अध्यापन काम करती हैं, इनको जब पता नहीं है। सबसे बड़ी बात क्या है, इन्होंने जो अभी तक इतिहास, इतिहास को विकृत किया है, अब इनको लगता है कि हमारा सारा झूठ सच खुल जाएगा, क्योंकि अब सुब्रमण्यम स्वामी के विषय में क्या कहेंगे? उनके एकेडमिक होने पर कोई आपको शंका है क्या? देश रागिनी जी आप पर हंस रहा होगा जब आप ये बात कह रहे होंगी तो सुब्रमण्यम स्वामी की
you have to look forward.
प्रवीण, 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 मुझे
एकेडमिक पर कोई,
जी
मौका दीजिए।
कोई संशय नहीं है।
हाँ, बोलिए, बोलिए, बोलिए रागिनी,
तो जब वो कोई चीज कंडक्ट कर रहे हैं तो स्वाभाविक रूप से वो ठीक ढंग से कर रहे हैं और इनको खतरा है कि अब
बोलिए। ठीक है, सुनते हैं, सुनते हैं रागिनी।
खतरे की,
इतिहास वास्तव में
देखिए,
देश को खतरा है,
ठीक इतिहास लोगों के सामने आएगा।
सुब्रमण्यम स्वामी
हमें कोई खतरा
छात्र
जी को ये
नहीं है,
नहीं नहीं, आपसे खतरा है, आपसे
एकेडमिक बता रहे हैं।
हमें कोई खतरा नहीं है।
खतरा है देश को, आपसे खतरा है देश
एक मिनट, एक मिनट,
आप सेमिनार करेंगे, हम
को,
देखिए,
प्रोटेस्ट करेंगे।
उनसे, उनसे खतरा नहीं, आपसे खतरा है देश को।
एक मिनट, एक मिनट, हाँ
अरे भाई थोड़ा जरा सभ्यता के साथ डिबेट कर लें।
ठीक, रागिनी बात बात पूरी करिए, बात पूरी करिए। हम्म
प्रवीण जी
क्या बोल रहे हैं?
देखिए, एकेडमिक बता रहे हैं बीजेपी के, वीएचपी के प्रवक्ता सुब्रमण्यम स्वामी जी को, तो मैं बता दूं कि हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से उनकी सर्विसेज को टर्मिनेट किया गया था इस आरोप के चलते कि वो हार्वर्ड
नहीं, हम हम छोड़िए ना, अब क्या
अरे ये ये
यूनिवर्सिटी में कम्युनल सेंटिमेंट फैला रहे हैं, उनको हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से निकाला गया।
छोड़िए, ये बहस बहस का मुद्दा अभी ये नहीं है, अभी मुद्दा ये नहीं है बहस का।
और आज नहीं नहीं नहीं, कैसे नहीं है, जिस संगठन के वो हेड हैं, ये जिस संगठन के वो हेड हैं, वो क्या
अरे भैया जिस जिनको आप अपना मालिक समझती हैं, जिनको आप अपना
ये
कम्युनल
मालिक समझती है कांग्रेस
देखिए,
सेंटिमेंट नहीं
का,
ये
फैलाएगी?
उनकी उनकी उनकी
अब
उनके ऊपर
एकेडमिक क्वालिफिकेशन
देखिए, अब देखिए रागिनी
लगातार जीवन में,
क्या है आप बताइए
मुद्दा कहां आ गया।
करियर में इसी तरीके के आरोप लगते
लोगों को। वो तो पूरे कांग्रेस का
रागिनी, रागिनी आप
रहे और आज
अध्यक्ष बनने वाले हैं।
सुब्रमण्यम स्वामी पे सवाल खड़े
अचानक से पांच
आप इस प्रकार की
करेंगी, वो
साल के बाद
बात मत करिए ना फिर।
कांग्रेस के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष पर सवाल खड़े
एवीएपी आती है
हम हम
कर देंगे,
और कहती है कि हमको
बात करते हैं आपकी
उनके एकेडमिक
हमको एक
आपकी सोनिया गांधी जी
क्वालिफिकेशन पर सवाल खड़े
ऐसा मुद्दा
की क्या क्वालिफिकेशन है,
कर देंगे।
उठाकर उस पर डिबेट
ये
सोनिया गांधी की
करना है
बहस कहां जाएगी, कहां
क्वालिफिकेशन क्या है बताइए आप।
जिसका आज के
जाएगी बहस?
आप आप राजीव गांधी
समय में कोई जिसका
सारे पॉलिटिशियंस के।
क्वालिफिकेशन क्या है बताइए आप लोगों को।
आज के समय में कोई हल नहीं निकल सकता
आप आप एकेडमिक बात करती है,
चलिए एक काम करते हैं, एक
सिवाय कोर्ट के ऑर्डर के।
आपको कांग्रेस एकेडमिक बात करती है।
काम करते हैं, एक काम करते हैं, जिनके बीच जाना है, जिनके बीच जाना है, जिनको समझाना है, वो क्या कह रहे हैं जरा वो सुन लीजिए।
ऐसे मुद्दे पर वो बहस करना चाहती हैं जब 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 2017 में उत्तर प्रदेश के चुनाव आकर खड़े हो चुके हैं।
डीयू के छात्र क्या कहते हैं इस मुद्दे पर। एक मिनट रागिनी, डीयू के छात्र क्या कह रहे हैं सुनिए।
9 जनवरी 2016 को दिल्ली विश्वविद्यालय में राम जन्मभूमि को लेकर एक कार्यक्रम रखा गया है जिसका विरोध होना शुरू हो गया है और तमाम संगठन से जुड़े हुए लोग यहाँ पर हमारे साथ में हैं, इसमें स्टूडेंट्स भी हैं, इसमें फैकल्टी मेंबर्स भी हैं।
एक प्रोपेगेंडा करने का कम्युनल एलिमेंट जो यूनिवर्सिटी में लाना की कोशिश कर रहा है, जैसे राइट विंग फोर्स के द्वारा, उसको हम विरोध करता है, इसको यहाँ पे आने नहीं चाहिए।
अ, मेरा नाम मधुरिमा है, all India student association AISA से। जिस तरीके से एक तो ये लाइब्रेरी साइंस डिपार्टमेंट में होने जा रहा है और उसमें उस एक तो फर्जी तरीके से बुकिंग हुई है, किसी एक एकेडमिक काउंसिल मेंबर के नाम से बुकिंग हुई है। उन्होंने किसी पी ए ए वी ए पी को उस, अब A B A V A P के नाम से ये, ये प्रोग्राम हो रहा है। तो ये कम्युनल टेंशन स्टूडेंट्स के बीच में भी पैदा करने की कोशिश हो रही है, स्टूडेंट्स को डिवाइड और पोलराइज करने की कोशिश हो रही है।
जिस तरह का कार्यक्रम हो रहा है उसके खिलाफ हम लोग आठ और नौ तारीख को प्रेस आठ तारीख को प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, नौ तारीख को भारी प्रदर्शन करेंगे और कोशिश करेंगे इस तरह का, इस कोशिश नहीं, हम पूरा इस बात को सुनिश्चित करेंगे कि ये कार्यक्रम यहाँ पे ना हो।
इसका विरोध हो रहा है, छात्रों की राय आपने सुनी, इस पर बहस भी चलती रहेगी। लेकिन चलते चलते एक आखिरी सवाल सुब्रमण्यम स्वामी साहब से, क्या आपको लगता है स्वामी साहब कि इस साल राम मंदिर का निर्माण का काम पूरा हो जाएगा या फिर इस पर इसी तरह की सियासत होती रहेगी?
हाँ बिल्कुल, मैं तो पूरा, मुझे पूरा विश्वास है। मैंने ऐसे टारगेट्स पहले भी रखे हैं, जैसे राम सेतु पर रखा था और मैं अन्य केसेस में भी, और मेरा जो ज्ञान है विधि का उसके अनुसार मैं कह सकता हूं कि इस साल के अंत तक हम आ, हमें कोर्ट से अनुमति मिल जाएगी राम मंदिर का।
ठीक है, ये ये आपने बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल किया। प्रभात जी, बहुत शॉर्ट में आपका कमेंट चाहूंगा। सुब्रमण्यम स्वामी साहब, विजय शंकर तिवारी जी क्या कहते हैं वो मैंने सुना कई बार, लेकिन सरकार क्या इसको लेकर गंभीर है कि अगर कोर्ट का फैसला नहीं आता तो सरकार कोई इनिशिएटिव लेगी, कोई कोशिश करेगी, या राम मंदिर निर्माण के लिए कोई पहल सरकार अपनी तरफ से करेगी?
देखिए, दो ही चीजें हैं, पब्लिक को अवेयर और दोनों पक्षों से सबसे सामूहिक बातचीत की जाए।
और अदालत के फैसले को सुना जाए। इसके अलावा कोई चारा नहीं है। दोनों स्तर पर सरकार प्रयास कर सकती है।
कुल मिलाकर सरकार
अभी तो हम इस पर स्टैंड करते हैं कि
मंदिर वही बनाएंगे पर
ठीक है, सरकार
अदालत अदालत।
तारीख नहीं बताएंगे।
सरकार इंतजार करेगी।
बात यह है, केवल सियासी मुद्दा बनाकर
अगर तिवारी जी कोई फैसला नहीं आया तो क्या करेंगे आप लोग?
हम पहले दिन से कहते आ रहे हैं, ये हिंदू समाज की आस्था का विषय है, बिलीफ का विषय है, विश्वास का विषय है और विश्वास के विषय हिंदू समाज पर छोड़ देने चाहिए।
राजनीतिक लाभ लेने की कोशिश करते रहेंगे।
ठीक है, चलिए तो देखते हैं क्या
और जो लाखों फार्मर सुसाइड कर रहे हैं उस वो किसकी
आप
होता है, क्या होता है।
आस्था का सवाल है?
हिंदू समाज के
उनको आप
बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी
ठेकेदार
बचा लीजिए जाकर के,
मेहमानों का।
नहीं हैं।
आज का मुद्दा में
उनको आप बचा
पहले तो
फिलहाल इतना
लीजिए जाकर के।
सरकार
मैं मुझे
ही।
आप।
उसी बात।